नमस्कार दोस्तों, YouTube के जड़ी बूटी ज्ञान चैनल में आप सभी का एक बार फिर तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों आज हम फिर एक और नई जड़ी बूटी के बारे में जानकारी लेकर आए हैं, जो जड़ी बूटी नायाब है।
चलो दोस्तों, अब बात करते हैं उस फल वृक्ष के बारे में जिसका फल भला कौन है जो पसंद नहीं करता है। इसकी खुशबू, स्वाद और मिठास दिल को छू जाता है। भले ही यह वृक्ष चीन का निवासी हो, लेकिन आज पटना, मुजफ्फरपुर, आसाम, बंगाल, आंध्र प्रदेश में इसे खूब बाग लगे हैं, इसे खूब बोया जाता है। इस फल को आप सभी जानते हैं, जी हाँ, जिसे लीची कहते हैं। इसके वृक्ष आम व जामुन के वृक्षों की भांति हरे भरे तथा 15 से 20 फीट तक ऊंचे होते हैं। फरवरी माह में इस पर पुष्प यानी बोर लगने लगता है तथा मई जून के माह में लीची का फल पक जाता है। फल कच्चे हरे तथा पकने पर लाल हो जाते हैं। लीची की दो जातियां होती हैं, कठिया व लोंगिया जाति। लोंगिया जाति के जो लीची के फल हैं वो अच्छे माने जाते हैं क्योंकि इसके बीज छोटे होते हैं। फलों का गूदा मोटा होता है, गूदा मीठा, स्वादिष्ट, श्वेत रंग का चिकना होता है। लीची फल मधुर, दस्तावर, पचने में भारी, वातनाशक, स्वादिष्ट, कफ पित्त को बढ़ाने वाला होता है। लीची फल शीघ्र नहीं पचता। जो लीची फल है शीघ्र नहीं पचता है और उष्ण प्रकृति का होता है। यह फल हृदय, मस्तिष्क तथा लीवर को बल प्रदान करने वाला, स्वास्थ्य शक्ति देने वाला, पाचन तंत्र को शक्तिशाली बनाने वाला और उसको सक्रिय बनाकर उसके पाचक रसों की मात्रा बढ़ाकर पाचन तंत्र को तेज करने वाला होता है। इसी कारण इसके सेवन से भूख खुलकर लगने लगती है, रक्त की शुद्धि होती है, रोगी की दुर्बलता शीघ्र दूर करके लीची उसे शक्ति देती है। बुखार के रोगी को लीची सेवन से पेट की सफाई होती है और शरीर के जो टॉक्सिन्स हैं, टॉक्सिक एलिमेंट्स हैं, वो बाहर निकल जाते हैं और जिससे रोगी का बुखार भी शांत हो जाता है। इस प्रकार लीची फल बड़ा ही गुणकारी, लाभकारी व स्वास्थ्यकारी है। इसके 10-12 लीची फलों से अधिक सेवन करने से सिर दर्द, रक्तपित्त, खून में गर्मी का बढ़ना आदि दिक्कत हो सकती है क्योंकि इसकी प्रकृति गर्म होती है।
अतः उचित मात्रा में सेवन करके स्वास्थ्य लाभ ले। चलो दोस्तों, अब बात करते हैं लीची के स्वास्थ्य लाभों के बारे में। लीची का सेवन करके न केवल इसके स्वाद, मधुरता व मनमोहिनी सुगंध का आनंद लिया जाए, बल्कि रोगों को भी दूर करके अपने स्वास्थ्य की रक्षा करें। दोस्तों, अगर जिगर तिल्ली बढ़ गई है, पाचन की समस्या कमजोरी का कारण बनने लगी है, तो लीची तथा आलू बुखारे का रस थोड़ी थोड़ी देर में पिलाने से समस्याओं का समाधान हो जाता है और भूख खुलकर लगने लगती है, जिससे शरीर में क्रांति व शक्ति का जो है वृद्धि होने लगती है। दोस्तों, अगर शरीर में पानी की मात्रा बढ़ गई है, जिसे जलोदर रोग कहते हैं, पेट फूल गया है, पेट घड़ा सा हो गया है, दोस्तों लीची का शुद्ध रस नियमित पिलाने से मूत्र खुलकर आने लगता है और शरीर का जो फालतू पानी है वो शरीर से निकलकर शरीर का जो भारीपन है वो दूर हो जाता है और पेट कम होने लगता है। इसी तरह दोस्तों, अगर हाथ पैरों तथा आंखों में जलन होती है, गर्मी बढ़ गई है, रक्त में विषाक्त द्रव्य बढ़ गए हैं, तो रोज सवेरे 100 से 200 एम एल लीची जूस पिलाने से पेशाब के साथ विषाक्त द्रव्य निकल जाते हैं और पेट भी साफ रहने लगता है। इससे आंखों, हाथ पैरों की जलन दूर हो जाती है और रोगी को बड़ा आराम मिलता है। दोस्तों, अगर बार-बार प्यास लगती है, हृदय की धड़कन बढ़ गई है, खाने में स्वाद नहीं आ रहा है, तो लीची का रस, शुद्ध रस पीने से या फलों का सेवन करने से समस्या जो कुछ ही दिनों में भागने लगती है, क्योंकि लीची में पोटेशियम व कॉपर तत्व की खूब मात्रा होती है जो हृदय की रक्षा करते हैं और हृदय को शक्ति प्रदान करते हैं, उसे रोगों से बचाते हैं और हृदय की धड़कन को सामान्य बनने में फिर देर नहीं लगती। दोस्तों, अगर मस्तिष्क की क्षमता कम हो रही है, दिमाग शांत व तरोताजा नहीं है, तो लीची का इस दिमाग को शांत करके उसे शक्ति देता है, जिससे दिमाग की स्मरण शक्ति बढ़ जाती है। अतः लीची दिमाग को स्वस्थ व तरोताजा बनाने में बेहद मददगार है। दोस्तों, अगर बार-बार रोग हो जाते हैं, रोग प्रतिरोधक शक्ति यानी कि इम्यूनिटी पावर घट गई है, तो लीची रस में पाए जाने वाले तत्व संक्रामक रोगों व उसके वायरस को नष्ट करने में इम्यूनिटी सिस्टम की सहायता करता है। अतः लीची रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाती है।
यही नहीं, लीची में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो स्तन की सेल्स को बढ़ने नहीं देता, यानी कि स्तन में जो कैंसर की समस्या हो गई है उसकी जो सेल्स हैं उनको बढ़ने नहीं देता। और नियमित सेवन करने से रोगों से लड़ने की जो शक्ति है वो खूब बढ़ती है और रोगों से रक्षा होती है। यही नहीं, लीची रस में प्रचुर मात्रा में फाइबर होता है जो पाचन तंत्र को ठीक करता है, कब्ज, मोटापा, पाचन की गड़बड़ी को दूर करने में बहुत मदद करता है। अतः दोस्तों, लीची को प्रकृति का नायाब तोहफा कहें तो गलत नहीं होगा। दोस्तों, इसका प्रयोग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें।
आशा है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी है तो कृपया वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, कमेंट भी कीजिए और आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों अगली वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई जड़ी बूटी की जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।